जी, कौन है आप और आपको क्या चाहिए? मैं गंगू, मैं राजा बीरबल से मिलना चाहता हूँ, मैं उनसे इंसाफ चाहता हूँ लेकिन राजा बीरबल आराम कर रहे हैं, उन्हें आप लोग कल दरबार में जाकर क्यों नहीं मिलते? नहीं, नहीं, हमें अभी उनसे मिलने दीजिए, यह आदमी एक चोर और जूटा है, मैं और बरदाश नहीं कर सकता, हमें आज यह मामला सुलजाने दीजिए ठीक है, ठीक है, मैं जाकर देखता हूँ अगर वो आपसे अभी मिल सकते हैं, आप यहीं ठेरिए हुजूर, बाहर दो आदमी आपसे मिलने के लिए आये हुए हैं वो आपसे इंसाफ चाहते हैं मैंने उनसे कल दर्बार में मिलने को कहा पर वो अभी ही मिलना चाहते हैं ठीक है, उन्हें अंदर लियाओ अंदर आईए, राजा बीरबल आपसे अभी मिलेंगे आदाब हाँ जी, क्या समस्या है? जरा ठेरियेगा कौन हो सकता ये? आदाब, जूर आदाब आदाब, हुजूर आपने मुझे बुलवा दिया है अगर कुछ काम था तो नहीं, मैं सिर्फ बागीचे में सैर कर रहा था सोचा, क्यों न तुमसे मिलता चलूँ? आदाब, हुजूर ये कौन है, विरबल? मैं खुद भी जानना चाहता था, हुजूर इन्हें इनसाफ चाहिए, लेकिन मैंने बाद में आने को कहूंगा नहीं, नहीं, मैं तुम्हें इनसाफ करते देखना चाहता हूँ, शुरू करो हाँ तो आप कहिए, कहिए आप दोनों कौन है और समस्या क्या है? जहां पना, हुजूर मैं गंगु तेली हूँ, मैं तेल बेजता हूँ मैं शहर के काफी वैपारियों को और दुकानों में तेल बेजता हूँ, आज मेरा कारोबार अच्छा हुआ और इसकी दुकान से गुजर रहा था, ये लच्छुराम कसाई है, इसमें मुझे अंदर बुलाया ए, तेल वाले, हिदर आओ, मुझे तोड़ा तेल दो जी जनाब, कितना तेल चाहिए आपको? आ, सोचने तू, मुझे एक माप दे दो जनाब, ये लीजिए, दो रुपे हुए जनाब दो रुपे? ये तो जादा है, तुम तो बैमानी कर रहे हो जनाब, तेल महेंगा हो गया है, मुझे वैपारी को भी देना पड़ता है और कमाई इसमें कम है, मैं, मैं आपको ठग नहीं रहा आप किसी से भी पूछ लें खेर, सभी यही कहते हैं, तुम हमें ठग रहे हो खेर, ये लो पैसे, एक चांदी का सिक्का है, अब मुझे छुटे देदो अह, तुम ठग गे होगे, सारा दिन ये बोजा उठा कर क्यों ना अंदर हाट धोकर मेरे साथ थोड़ी लस्टी पीलो, फिर काम पर चले जाना, क्या ख्याल है, अरे, क्या करा है या, ये मेरे पैसे है, छुटे, ये मेरे पैसे है, तुम मुझ पर ये इल्जाम लगा रहे हो तुम्हारी ऐसी हिम्मत, मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूँगा, फिर हमने जगडा शुर कर दिया, इसलिए हम यहाँ आए हैं, अब आप ही मेरे पैसे वापत दिलवा सकते हैं तुम हैं क्या कहना है इस बारे में, जनाब ये आदमे एक जूटा और चोर है, दरसल बात कुछ ऐसी थी जनाब, जनाब क्या आपको तेल चाहिए नहीं, शुक्रिया, मुझे ज़ुरत नहीं है जनाब, आज मेरी बोनी तक नहीं हुई, एक नाप ले लीजे, मुझे एक नाप देखो, मैंने कहा मुझे ज़ुरत नहीं है, मेरे पास एक बहिने का काफी तेल है जनाब, मैं आपको छूट दूँगा, जनाब, जनाब, एक नाप ले लीजे ठीक है, ठीक है, मुझे एक माप दे दो शुक्रिया जनाब, दो रुपे हुए इसके ठीक है ये लो पैसे जनाब, क्या मैं हाद मूँ धो सकता हूँ? सारा दिन ये थेला लटका के मैं ठक गया हूँ सिर्फ हाद मूँ धोकर थोड़ा चुस्त होना चाता हूँ ठीक है, पर जल्दी करो, हाद मूँ वाँ धोलो ए, ये क्या कर रहे हो, रुको, जोर कहीं का मेरे पैसे वापिस करो नहीं, ये मेरे पैसे हैं, ये मेरे थेला है तुम्हारी जुरत कैसे हुई, मेरे पास भीक मांगने आए, मैंने मदद की तुने ये क्या किया, मेरे पैसे चुराए तुम मुझे लूटना चाते हो, ये मेरे पैसे हैं, और मैं तुम्हें नहीं दूँगा लोग जमा होगे, और सलाटी की आप के पास आए हुजूर, अब आप ही मेरे मदद करें हुजूर नहीं जनाब, ये मेरे पैसे हैं, ये आदमी जूर बोल रहे ओ बीरबल, अब तुम ये समस्या कैसे सुझाओगे कोई गवा भी नहीं है, दोनों एक दूशरे पर इल्जाम लगा रहे हैं अब तुम इसका इंसाफ कैसे करोगे हुजूर, इस समस्या का हल है, और माफ कीजिएगा हुजूर पर आप गलत थे, एक गवा है इस बात का हुजूर, आपकी गलत फहिमी है, जब उसने पैसे लेना चाहे, तब वहाँ कोई नहीं था नहीं, तुम गलत हो, एक गवा मौजूद था, वो पैसों का थेला, वो ही गवा है बीरबल, तुम ठीक तो हो, भला पैसों का एक थेला गवा, एक थेला सच्ची बात कैसे कह सकता है हुजूर, बस थोड़ी देर इंतजार कीजिए, मुझे यकीन है ये थेला ज़रूर बोलेगा कमाल है, ये तो काफी दिल्चस्प होगा, जल्दी करो एक बर्तन में पानी लेकर आओ अब ये पैसों का थेला मुझे दो हुजूर, सच्चाई सामने है ये तेली सच बोल रहा था, ये पैसों का थेला उसी का है तुम ये कैसे कह सकते हो बीरबल, तुम्हें यकीन है मुझे पुरा यकीन है हुजूर, मैं साबित कर सकता हूँ तो साबित करो हुजूर, अगर आप देखें तो पानी के उपर तेल की एक परत है ये तेल की परत इन सिक्कों में से आई और ये तेल सिर्फ तेली के हातों से ही आ सकती है जब वो थेले में सिक्के डालता था और निकालता था सिक्कों पे तेल लगने का और कोई कारण होई नहीं सकता शाबाश, शाबाश, हमें खुश कर दिया तुमने, बड़े होश्यार हो तुम, बहुत खुव शुक्रिया जणाम, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे माफ कीजिये, माफ कीजिये हुजूर मैं शर्मिन्दा हूँ, मैं लाल्ची हो गया था नहीं, तुम्हें माफ नहीं किया जाएगा तुम्हें इस आदमी को वो पूरी रकम लुटानी होगी जो तुमने चुराने की कोशिश की और इस जुर्म के लिए एक महीने की कैद शुक्रिया जहां पना बीरबल, तुम्हारा कोई भी जवाब नहीं शाबाश बीरबल, शाबाश शुक्रिया हुजूर, शुक्रिया